अस्सलाम वालेकुम my dear student, हम कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं Journey of Chocolate chapter number 3 की। हम बहुत, अ, जो है वो डिटेल से पढ़ चुके हैं कि Journey of Chocolate क्या होता है। कोको ट्री से शुरू होता है, फिर पॉड्स में से बीन्स निकाले जाते हैं, उन्हें वॉश किया जाता है, उन्हें क्रश किया जाता है, उनके अंदर फ्लेवरिंग मिक्स की जाती है और फिर फैक्ट्री में उनको पैक किया जाता है और आप इसे बाज़ार से ख़रीदते हैं। इसी तरह हम दुनिया में पैदा होते हैं, फिर स्कूल जाते हैं, फिर काम करते हैं और दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। ये दुनिया की ज़िंदगी एक सफ़र है, मंजिल नहीं है। तो हमें सफ़र, मुसाफिर की तरह ये सफ़र तय करना है। इसीलिए हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ताला हमें सीधे रास्ते की तरफ हदायत दे। और वो सीधा रास्ता कैसे नज़र आता है, वो कुरान मजीद को तर्जुमे से पढ़ने से पता चलता है। तो आज से अपने ऊपर लाजिम कर लें कि आपने कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ना है। अपने सबक की तरफ आते हैं। What is a verb? Verb किसको कहते हैं? A verb is a word which describes the action in a sentence. The doing word, यानी वर्ब जो है वो लफ्ज़ होता है जो एक एक्शन या अमल को जाहिर करता है इन अ सेंटेंस। इसको डूइंग वर्ड भी कहते हैं। ये क्या है? बच्चा क्या कर रहा है? I play football. Football जो है उससे खेल रहा है। तो प्ले जो है वो हमें बताता है कि बच्चा क्या कर रहा है। तो play is a verb or doing word. इसी तरह she eat noodles, ये क्या खा रही है? नूडल्स खा रही है। तो ईट जो है ये Action Words है। Find 5 action verbs in the text and write sentences of your own using them. आप खुद से, अ, अपने चैप्टर को पढ़ें। मैंने इसमें से 5 सिलेक्ट किए हैं, आप पूरे चैप्टर में से ज़्यादा सिलेक्ट कर सकते हैं और फिर हम इनको अपने सेंटेंसेस में यूज़ करते हैं। तो ये है वर्ब ईट, इसका पास्ट पार्टिसिपल है ईटन। तो ये आपकी बुक में इस्तेमाल हुआ है ईटन। आपने ये देखा, ये कुकम्बर है, कुकम्बर को Urdu में खीरा कहते हैं और cucumbers are often eaten raw. हम आमतौर पे जो, अ, खीरा होता है उसे बगैर पकाए हुए रॉ फॉर्म में कच्ची सब्जी के तौर पे, सलाद के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। इसके बहुत से फ़ायदे होते हैं। फिर है come, move or travel towards, किसी की तरफ हरकत करना या सफ़र करना। She will come today, वो आज आएगी। Say, utter word so as to convey information.
जब हम अपने मुंह से कोई लफ्ज़ निकालते हैं, कोई इंफॉर्मेशन, कोई मालूमात दूसरे को पहुंचाते हैं, तो हम उसके लिए से कहना इस्तेमाल करते हैं। तो से अस्सलामु अलैकुम one when you see your brother. हमें किसी को देखते हुए अस्सलामु अलैकुम कहना चाहिए। जो सलाम में पहल करता है उसे दस नेकियां ज़्यादा मिलती हैं और जवाब में वालेकुम अस्सलाम कहना चाहिए। इसका मतलब है सलामती हो तुम पर। और अल्लाह ताला ने अहले जन्नत की ये खसूसियत रखी है कि जब वो जन्नत में दाखिल होंगे तो उन्हें फरिश्ते सलाम करेंगे। Spread, open out something so as to extend its surface area. जैसे हम केचप जो है वो पिज़्ज़ा पे स्प्रेड आउट करते हैं। ऑलवेज स्प्रेड काइंडनेस, तो हमें चाहिए कि हम हमेशा काइंडनेस, नरमी जो है उसको फैलाएं। तो keep smiling, it is sunnah। आपको पता है कि मुस्कुरा कर देखना भी सुन्नत है, इसलिए हमेशा अपने चेहरे पे मुस्कुराहट सजाए रखें। एक सुन्नत को ज़िंदा करने का सवाब सौ शहीदों के बराबर मिलता है, तो आपको इसमें कोई पैसे नहीं लगते। हमेशा मुंह पे स्माइल रखें। फिर है पिक अप ट्रैश। अगर आप रास्ते में से कोई आ, कूड़ा करकट या कोई पत्थर हटाते हैं तो ये भी सदका है। तो पिक अप ट्रैश, हमेशा अपने खुद भी नीचे गंद ना फैलाएं और कोई गंद नज़र आए तो उसे उठा के बास्केट में, बिन में डालें। फिर है अस्सलाम वालेकुम, सलाम में पहल करें, सलाम करना भी आ, सुन्नत है। और फिर आप देखें कोई बड़ा, कोई एल्डरली, आप दरवाज़ा खोल के उसके लिए खड़े हो जाएं तो ये भी काइंडनेस है। फिर है आपको मुश्किल में किसी की हेल्प आउट करना, मदद करना, ये भी एक एक्ट ऑफ काइंडनेस है। Grow of a living thing undergo natural development by increasing size and changing physically. जब हम कहते हैं कि कोई चीज़ ग्रो कर रही है तो वो लिविंग थिंग होती है और उसकी नेचुरल डेवलपमेंट होती है, उसका साइज़ बढ़ता है। जैसे हम आ, एक पौधा जो है वो प्लांट करते हैं, सीड बोते हैं, तो उससे पौधा बड़ा होता है। पौधे जो हैं वो भी लिविंग थिंग्स हैं, ज़िंदा चीज़ें हैं। Plants grow from seeds. Plants जो हैं वो सीड्स से ग्रो करते हैं। और आपको पता है कि growing plants is a charitable gift, सदका है। तो आपको अपने घर में अपने मुल्क को ग्रीन बनाने के लिए प्लांटेशन ज़रूर करनी चाहिए। तो उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।